Hello everyone, this is Pawan Sharma. बात करेंगे Intraday Stocks For 13th of June. Last जो हमारा सेशन था फ्राइडे का, उसमें आपने देखा कि फेड डेटा आने से पहले, जो इन्फ्लेशन का डेटा था उसके आने से पहले मार्केट उसके फियर में जो है नेगेटिव में क्लोज हुआ मोर देन 250 पॉइंट्स। और रात को जब इन्फ्लेशन यूएस का इन्फ्लेशन का डेटा आया तो वो हाईएस्ट रहा है लास्ट 40 इयर्स में, और माना जा रहा है कि आने वाले कुछ मंथ्स में वो डेटा डबल डिजिट में जा सकता है, which means more than 10%। हमारा फिलहाल अभी डब्ल्यूपीआई जो है डबल डिजिट में है, सिंगल अगर सीपीआई की बात करें फिलहाल वो कंट्रोल में है, 6.7 है, लेकिन वो भी बढ़ेगा अगर डब्ल्यूपीआई अपने जो है लॉसेस पास ऑन कर देंगे कस्टमर्स को। बड़ा इंटरेस्टिंगली एक मेमे मिला मुझे, किसी ने मुझे सेंड किया था, ये है यहाँ पे फेड जो है इन्फ्लेशन को बुझाने की लगातार जो है कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी होने वाला नहीं है। इनफैक्ट अब तो यूएस प्रेसिडेंट जो है बिडेन ने भी बोल दिया है कि it will stay there for some time. इसका मतलब आने वाले कुछ मंथ अब हमारे लिए बियरिश की तरफ ही रहेंगे, तो कुछ भी बाय मत करें। हाँ, ये मैं जरूर कहूंगा जो आपकी पोजीशंस हैं इस टाइम उनसे एग्जिट करने का कोई फायदा नहीं है, इस टाइम एंट्री की जाती है, तो थोड़ा थोड़ा कैपिटल अगर हो तो सिप करना शुरू कर दीजिए और अपना थोड़ा थोड़ा अक्यूमुलेट करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही मार्केट रिकवर करेगा आप इमीडिएटली पॉजिटिव में आ जाएंगे। लेकिन इस टाइम एग्जिट करेंगे तो सबसे बड़ी गलती होगी, because at this point of time आपका पोर्टफोलियो मेजर रेड में रहेगा और आने वाले कुछ दिन में और रेड में जा सकता है। जैसे मैं करता हूं, अपना जो कोलेटरल यूज कीजिए और उसको जो है ऑप्शंस में यूटिलाइज करना शुरू कर दीजिए। अब कहने के लिए तो हमारे लिए मंडे का जो डेटा है, जो मंडे की मार्केट है, वो गैप डाउन ओपन होगा। कितना गैप डाउन हो सकता है? समवेयर क्लोज टू 1615 से लेके, मतलब अंदाजा है कि 1650 से लेके 16,000 के बीच में मिलेगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज, 10 ओ क्लॉक तक कोई ट्रेड आप नहीं लेंगे, आराम से। एक पुरानी कहावत है, मार्केट जब ओपन होती है तो सबसे ज्यादा लॉस जो ओपन होते जो है लेते हैं वो है रिटेल इमेच्योर ट्रेडर्स। वो क्या करते हैं, ओपन होते तुरंत जंप कर जाते हैं ये सोच के कि अगर इस टाइम पे ये मूवमेंट निकल गया तो मुझे कुछ नहीं मिलेगा। फिर ऐसा कुछ नहीं होता, आप आराम से पेशेंस रखिए, मार्केट आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। तो हमें क्या करना है, इन केस मार्केट एक बार नीचे आती है तो 16,000 से एक बार बाउंस बैक बनता है, नहीं बनेगा तो नीचे से एक बार बनेगा। उस वक्त उस बाउंस बैक पे हमें सेल ऑन राइज करना है, ये बात याद रखिएगा, हमें सेल ऑन राइज मिलेगा।
अब जहां भी हो सकता है, देखिए मैं बिल्कुल अंदाजा नहीं लगा पाऊंगा, एज पर द डेटा ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि इसके आसपास ओपन करेगा। पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है कि 16,100 के आसपास ओपन करे। तो इनमें से कोई भी डेटा आपको मिले, समझ जाइएगा वहां पे आपको सेल ऑन राइज ही करना है। जितना ऊपर जाएगा उतना ज्यादा प्रॉफिट मिलेगा पुट में, नीचे आएगा एक बार बाउंस बैक करेगा, उस बाउंस बैक के बाद हमें एंटर करना है। तो आपको जो है डेटा देखने की जरूरत नहीं है अगर नहीं समझ में आता, अगर आप सपोर्ट रेसिस्टेंस को भी चेक कर लेंगे that is more than enough. ऊपर की तरफ तो हमारे पास में आज की जो क्लोजिंग है तो 16,200 है। अगर कुछ पॉसिबिलिटी हुई तो इसी के ऊपर रहेगा। बाइंग तो बिल्कुल भी नहीं बन रही है। इंट्राडे में कोई बाइंग आएगी तो मैं आपको टेलीग्राम के थ्रू अपडेट कर दूंगा। As of now as per the data buying बिल्कुल नहीं है, सिर्फ सेलिंग की है। जो भी स्टॉक आज हमने पिक किए हैं वो भी उसी के जो है कंसिडर करते हुए पिक किए हैं। तो हमारे लिए सेल ऑन राइज रहेगा ये वाला। बाय बहुत मुश्किल है, फिर भी एक लेवल हम जो है आइडेंटिफाई करके रखेंगे 16,200 का इन निफ्टी। बात करें अगर बैंक निफ्टी के बारे में, बैंक निफ्टी में दो चीजों का ध्यान रखना है। पहला, इस टाइम पे जो ये डिप आएगा, इस डिप पे बहुत सारे F I Is, H N Is ये क्या करेंगे, H D F C, Kotak, I C I C, Axis और फेडरल, एस बी आई, इन सब बैंक्स में अब बाय करना शुरू करेंगे, एक्यूमुलेट करना। मतलब ये नहीं कह रहा कि इमीडिएटली राइज करेगा तब बाय होता। बाय का मतलब ये नहीं होता कि आपने जहां बाय किया वहीं से स्टॉक ऊपर चलना शुरू हो जाए। बाय का मतलब होता है इस तरह की मार्केट में कि आप धीरे धीरे अपनी पोजीशंस ग्रो करेंगे और फिर जो है राइज करेगा। तो बीच बीच में आपको झटके लगते रहेंगे ऊपर जाने के, उससे परेशान मत होइएगा। अनटिल अनलेस मार्केट एक सपोर्ट ना बनाए, जिसको आप कहते हैं एक बेस सपोर्ट ना बनाए, तब तक कोई बाय नहीं बनेगा। अगला फॉल एटलीस्ट यहां तक तो बनेगा ही बनेगा 33,000 का। हमारे पास नियरेस्ट रेसिस्टेंस है 34,500 का और सपोर्ट है 34,350 का। तो 34,500 पे हमें जो है इसको ब्रेक करे, पॉसिबिलिटी कम है लेकिन मार्केट है, कभी भी सरप्राइज। देखिए जो भी मैं बताता हूं आपको करंट सिचुएशन को देखकर बताता हूं। कल को ऐसा भी हो सकता है कि मैं पूरी तरह गलत हूं, क्योंकि मार्केट जो है इमीडिएटली टर्न ले जाती है, ओवरनाइट बहुत कुछ हो जाता है। तो हमारे लिए लेवल्स को पहले ही तैयार रखे कि हमारे लिए ये लेवल ये रहेगा, ये वाला ये रहेगा, उसके ऊपर आए उसके नीचे रहे तभी हम एग्जिट जो एंट्री लेंगे। तो ये पैकेट जो है हमारा सर, ये जो प्राइस रहेगा इसको ब्रेक करे, इसको होल्ड करे तभी आपको बाय करना है। और अगर इसको जो है ब्रेक करे और वापस जाके टच करे तो आपको सेल करना है। यहां भी मैं आपको सेल ऑन राइज की सलाह दूंगा। हो सकता है एक बार नीचे गिरता चला जाए बैंक निफ्टी, एक बार नीचे गिरे और 34 से एक बार बाउंस करे, फिर 34, 350, 250 भी हो सकता है। इसीलिए जल्दबाजी मत कीजिएगा। मार्केट ओपन होते ही एक बार लगातार सेलिंग आएगा, उसके बाद में जब रुके तब हमें एंटर करना है बैंक निफ्टी में। रिकैप में हमारा पहला पिक था बंधन बैंक। बंधन बैंक में देखिए 336 का हमारा बाय था, वहीं पे रेसिस्टेंस मिला, दोबारा अटेम्प्ट किया और वहां से एक फॉल किया। हमारा सेकंड टारगेट भी 325 का था, उसने तो उसके नीचे आके जो है क्लोज किया, एक लो बनाया 322 का। So that is more than second target on our sell side. और इससे बेहतर ट्रेड जो है, जिसको आप सेल ऑन राइज कहते हैं, रेसिस्टेंस पे सेल करना कहते हैं, नहीं मिल सकता। अगला था हमारे पास में दैट वाज विप्रो। इतने बड़े गैप डाउन के बाद में पॉसिबिलिटी नहीं मिलती, अगर आप उसके भी अकॉर्डिंगली चलेंगे तो यहाँ पे हल्का फुल्का आपको सेल मिलेगा, otherwise ignore. Then we have ICICI Pru Life, फिर से उसने वहीं पे रेसिस्टेंस फेस किया, 566 का हमारा बाय था। देखिए पहला कैंडल ही इतना बड़ा बना, फिर इसके बाद यहां आया, मैक्सिमम आपको यहां सेल मिलेगा। ये बार बार मैं आपको बताता आ रहा हूं कि जब बहुत बड़ी कैंडल बनती है तो उसमें या तो आप यहां सेल करेंगे या इसके ऊपर जाएगा तब बाय करेंगे, या फिर यहां पे नीचे गिरेगा और यहां पे आप बाय करेंगे। तो यहां पे देखिए क्लासिक सेल और उसके बाद में एक अच्छा फॉल। हमारा सेल साइड की तरफ भी फाइव फोर नाइन का टारगेट था, यहाँ पे फर्स्ट टारगेट हमारा जो है हिट हुआ, अदरवाइज ऊपर से बहुत अच्छा टारगेट रहेगा। Then we have Marico. Marico ने तो क्या किया, देखिए इतना बड़ा कैंडल और ये एग्जैक्टली वही जो मैंने अभी आपको समझाया, और यहां से इतना अच्छा बाय। अदरवाइज हमारे पास 559 का सेल था, मैरिको बेस सॉरी 494 का सेल था, so that was almost here, वो तो आया नहीं, यहां जाने के बाद में कोई बाय नहीं, लेकिन ये अच्छा आपके लिए बाय बनता है मैरिको में। Stock Selection में पहला पिक रहेगा ट्रेंट। ट्रेंट या बाकी स्टॉक्स जो हैं सब में एक चीज का ध्यान रखिएगा, आज मैंने वो स्टॉक पिक किए हैं जो रेसिस्टेंस पे आके होल्ड कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि हमारे पास ज्यादा चांस सेल के हैं रेसिस्टेंस को फेस करने के। तो अगर मैं कहूं आपके पास 70% चांस सेल के हैं और 30% बाय के हैं, तो ध्यान रखिएगा इसके ऊपर जाने के बाद में बाय बनेगा और यहीं पर रेसिस्टेंस पे 70% चांस रहेंगे आपके सेल के। इसमें जल्दबाजी नहीं करनी है, स्टॉक को ट्राई करने दीजिए ना। जो भी मैच्योर ट्रेडर होते हैं उनको लगता है यहाँ पे बाय होगी तो वो एक बार एंटर जरूर करते हैं। पांच दस पंद्रह मिनट में ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, रेसिस्टेंस फेस करे और वहीं पे आप सेल कीजिएगा, आपका भी रिस्क कम रहेगा, प्रॉफिट ज्यादा रहेगा। So that will be Trent. अगला स्टॉक अगर देखेंगे वो भी मैंने ऐसे पिक किया आपके लिए, यह है टॉरेंट पावर। यहां देखिएगा एक Breakout के लिए रेडी था, अब यहां पे आने के बाद में ऑलमोस्ट अगर आप यहां से देखेंगे तो ये ऐसे है, यहां से भी आपके लिए, लेकिन टॉरेंट पावर एक ऐसा सेगमेंट है जो इस टाइम डिमांड पे है, तो पॉसिबिलिटी यहां पे 50-50 रखेंगे, वहां पे कम था। तो अगर ये कल हमारा फोर ईयर फोर सिक्सटी एट के आसपास या फोर सेवेंटी का बनता है मेजरली। इसके ऊपर अगर चला जाता है टोरेंट पावर, या फिर एक बार भागे फिर नीचे आके वहां पे हिट करे तो सेल भी कीजिएगा, और अगर इसके ऊपर होल्ड कर लेता है थोड़ी देर के लिए तो थोड़ा सा बाय बन सकता है, लेकिन सेंटिमेंट्स के साथ जाएंगे। आपने भी जो है सुना होगा, follow the trend, trend is your friend. तो एटलीस्ट कभी कभी इसी स्टेटमेंट को मान लेते हैं, तो कल हमारा इधर की तरफ सेलिंग की तरफ थोड़ा ज्यादा ध्यान रहेगा, बाइंग की तरफ कम रहेगा। उसके बाद में मेरे पास में है डाबर। डाबर भी देखिए यही है, अटेम्प्ट किया है बस थोड़ा सा, आप थोड़ा सा अटेम्प्ट का मतलब ये आप देख रहे हैं फाइव जीरो फाइव का ये लेवल है जहां से आपके लिए बाय इनिशिएट हो सकता है, और अगर फाइव हंड्रेड के नीचे डिप कर गया तो वापस से नीचे फॉल करेगा। तो कोई भी पॉसिबिलिटी लगती है आपको फाइव हंड्रेड के ऊपर, फाइव जीरो फाइव के ऊपर होल्ड कर लेता है डाबर, तभी आपको बाय करना है, अदरवाइज यहां भी ज्यादातर आपको सेल ऑन राइज की पॉसिबिलिटी मिलेंगी। जल्दबाजी करेंगे, हो सकता है आपको गैप डाउन मिले, एकदम भागना शुरू करे, कुछ नहीं, बिना ट्रेड के भी रहेंगे तो भी एक अच्छी ट्रेडिंग सेटअप बनेगा। और चीज देख लेंगे, जरूरी नहीं कि जो स्टॉक्स आपको सामने है वही काम करे, बाकी स्टॉक्स भी बहुत अच्छे आपके लिए काम कर सकते हैं। We going to focus on that, उसमें आपको टेलीग्राम के थ्रू आपको अपडेट कर दूंगा। So that will be in Dabur. और लास्ट रहेगा हमारे पास में वो रहेगा और फार्मा। हाँ, फार्मा सेक्टर में कुछ, अगर मैं फार्मा सेक्टर की बात करूं तो बायोकॉन भी मेरे पास में है, डिवीज लैब भी है, उसके अलावा आप जो है पॉलीकैब भी कर सकते हैं। एक और स्टॉक मैंने फाइंड किया हुआ है, let me just check, एक और है मेरे पास आरती इंडस्ट्रीज, तो आरती इंडस्ट्रीज भी आप चेक कर सकते हैं। तो ये चार स्टॉक हैं, बायोकॉन हो गया, डिवीज लैब हो गया, ठीक है, उसके बाद आपके पास में आ, जो है एज I said Polycab और जो है आरती, ये भी आप देख सकते हैं। मैं ऐसी सर्च कर रहा था ना जब स्टॉक निकाल रहा था, तो ये सब स्टॉक मुझे मिल रहे थे, तो उस बेसिस पे you can take a trade, ignore the spelling mistake. तो यहाँ पे हमारे लिए इसके ऊपर या फिर यहीं पे रेसिस्टेंस पे आपको जो सेल बनेगा। बाकी चार स्टॉक्स तो आपको और प्रोवाइड कर दे रहा हूं ताकि अगर इनमें से कोई काम ना करे तो इनको भी आप अपने वॉच लिस्ट में रख लीजिएगा, कहीं ना कहीं हेल्प जरूर मिलेगी। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ लिंक्स अवेलेबल है, जैसे हमारा Membership Program का लिंक है और कुछ डीमेट्स अकाउंट के लिंक्स हैं, उनको आप यूज कर सकते हैं for your benefits. Plus comment करना मत बंद कीजिएगा, आपके कमेंट से हमें फ्यूचर टॉपिक्स के बारे में पता चलता रहता है और उसके बारे में आइडिया मिलता रहता है। That's all for today guys, I will see you into my next video. Have a nice day, take care.